हेलो फ्रेंट्स टेकेन फाइनस में आप सभी का स्वागत है और बात करेंगे कल यानि नेक्स डी टडिंग के लिए थी स्टॉक्स की दोस्तों एक पोजिशनल स्टॉक्स के बारे में भी बात करेंगे जो आप कुछ दिन तक होल्ड कर सकते हैं दो स्टॉक्स बताऊंगा इभियास डे मैंने जो बताया था बायो कॉन पोजिशनली मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा बायो कॉन का लेवेल्स दिये थे बाई करना था 390395 लेकिन सुभा सुभा मार्केट ओपेनिंग से पहले ही हमारे जो ओविसाइट में मैंने बता दिये थे कि यहां पर अपडेट मिल जाएगा पोजिशनली जितने भी सारे स्टॉक्स मैं अभी बता रहा हूं उन स्टॉक्स की अपडेट हमारे इस टेगन फाइनांस जो टेलिकरम चैनल है यहां पर मिल जाएगा और यहीं देखिए डोंट में एक लॉंग पोजिशन्स ऑन बाय कॉन इस तरह म मैं यहां पर अभी लेवल्स बताने वाला हूं तो यह देखिए इनकी जी स्टेटस है यह अवर्ड है और यहां पर टार्गेट ही या स्टॉप लॉस जो भी होगा यहाँ पर आपको स्टेटस में मिल जाएगा इस तरह की वीडियो समें तो विशनली इनकी चार्ट सेटब दिखते हैं, क्या levels हैं, उनके बारे में बात करते हैं, तो दिष्तों, चलिए बारे में मैंने अलग वीडियो में बात करने वाला हूँ, एक वीडियो चुटा सा लाइटेडिंग के साथ, इसमें के साद नीक्स वीडियो में को मिला और आप अगर इंट्राडे में ज्यादा इस्टोक टीप्स प्राप करना चाहते हैं निप्टी वेग निप्टी यहाँ पे ज्यादा तर लेविल्स में अभी अपडेट नहीं कर रहा हूं हमारी प्राइम जो टिलिक्राम चैनल है यहाँ पे लेकिन अगर आपको हें तो सिंपर आप हमारे अंडर आकाउंट टोपिं करके बिल्कुल फ्री में जोयन हो सकते हों लिन्क आपको वीडियो की डिस्केशन में मिल जाएगा मतलब आकाउंट भीनिंग व्लिंक व सटुर आप अच्छय कासा। दोनो टारगेटी एचिप हो गये थे आज तो इसलिए बात करते हैं कि काल के लिए जी स्टॉक्स है दुस्तो पहला स्टॉक्स है PBR यह अल्रडी यहां पे थाउजन्स 20 में था उस टाइम में बताने वाले थे कि यहां पे अब डेली वहरी के लिए डेली वहरी वेस बाइंग कर सकते हो PBR में अच्छा का सब पैटर्न देखने को मिल रहा है लेकिन गाइस अभी मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ और आपको बाइ करना है बिल्कुल यह जो कैंडल से हैं इस कैंडल को हाई को ब्रेक करें तो आप आप बाइ कर सकते हो आप अगर एक कॉंजर्वेटिव ट्रेडर है त तो यह जो आप यहां पर बाइंग कर सकते हूं लेकिन आपको धियान देना है आप अगर गरLife ट्रेडर है तो simple यो high है इन high को अगर break करें तो भी आप buy करें otherwise आप बिलकुल मुझद इस्तोर से भी buy कर सकते हो लेकिन आप कुछ stop loss maintain करना है positionally trading करने के लिए stop loss रहेगा यह जो green candle है green candle की बिलकुल low ओके तो इनकी जो level से मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा अल्रेड़ी हाँ पर no down कर चुका हूं buy करना है 10401055 के अंदर आप buy कर सकते हो और target रहेगा 1175 मतलब 100 से भी जादा and 1215 यह रहेगा target काई से आप stop loss थोड़ा सा बड़ा है कि 940 रहेगा stop loss ठीक है तो simple आप चाहे तो अगर यह down पर आए फिर तभी आप buy कर सकते हो काल अगर थोड़ा नीचे की तरह पाए तो भी आप buy कर सकते हो ठीक है और stop loss रहेगा 940 तो आप अपने हिसाब से इस levels को देखते हो है positions बना सकते हो positionally बात करते है next stocks है excited industry June futures को sell करने की देखिए sell करना है 152 151 इनकी चार्ट मैं यहाँ पर देखना चाओंगा दस्तो आप देख सकते है 20 days moving average को यहाँ पर close नहीं कर पाया ठीक है क्योंकि एक बार भी cross करके यहाँ पर close नहीं दे पाया देखिए 20 days moving average के उपर ओके फिर देखिए यहाँ पर downside moment देखने को मिल रहा है हलाकि यहाँ पर gap down फिर देखिए यहाँ पर consolidated कर रहा है था दो दिन और फिर देख सकते है आज यह सारे levels को break करके बिल्कुल down पर आके close दिया है 20 days moving average के उपर तो दोस्तों बिल्कुल इनको भी आप sell कर सकते है मुझे देश्तर से आज भी मैंने मेरी prime telegram में दिया था इनको sell करने के लिए one point already target एचिप हुआ है आप इनको sell कर सकते हो positionally मुझे लगता है यह 140 तक जा सकते है तो यहाँ पर इनकी जो levels है 152 151 पर sell करेंगे and stop loss रहेगा 155.3 छोटा सा stop loss है दो तिन point की and target रहेगा 144 and final target 140 तो यह positionally है जो भी positionally stocks होगा वो यहाँ पर मैं no down कर रहा हूँ और जो भी result होगा हूँ मैं यहाँ पर सोग कर दूँगा तो आपको सिस्टिविटी के लिए आपको ट्रेडिंग करना है आप over trade मत कीजिए आभी जो market है market की जो हाल है दो side की movement देखने को मिल रहा है इस तरह की market में तो ज़दा conservative होके ट्रेड करना भेतर होगा पोजिशनली ट्रेड ले सकते हैं और उनके लिए मैंने दो लेवेल्स अल्रडी बता दिया तो इसलिए next जो stock लेवेल्स है जो इंट्राड के लिए है जैसे कि आज के लिए मैंने टाइटन को बता जाता सौट करने की और कल आप बाटा इंडिया क को सौट करके चल सकते हो तो इसे हां पर बता इंडिया की चार्ट देख सकते हैं लास्ट दो दिन यहां पर इंट कर रहा है तो इन इस टॉक्स को बिल्कुल सौट करके चल सकते हैं सौट करना है 1334 जो आज की डेट की लो है 1334 अगर ब्रेक करें सौट करना है 1347 स्टॉप लॉस रहेगा एंड टार्गेट 1302 एंड फाइन टार्गेट 1290 के लिए बाटा इंडिया को सौट करके चल सकते हो गाइस काल यानि ने इस टडिंग के लिए बिल्कुल बना सकते हैं दुस्तों मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा यहां पे जितने भी सारे स्टॉक्स अपडेट होते हैं स्टॉक लेविल्स ओनली एज्यूकेशनल पापास के लिए आप अपने ट्रेडिंग करने से पहले खुद की एनलिसीस जुरूर कर सकते हैं तो गैस दैट इसकि अब भी देखें ती यहां पर बैंकने यहां पर बाई करने जाएंगे जिरु और एक अप्डेट है मैं बताना चाहूंगा तो यहां प्लयां अपडेट boy क्र यह होंगे 64,000 as usual देखिए बैंक निफ्टी में आप बाई करने जाएंगे ना तो बैंक निफ्टी में 11,000 लाग रहा है अभी 20 quantity में लेकिन आप अगर एंजल ब्रॉकिंग में सेम स्क्रिप्ट को 20 quantity यानि वन लॉट बाई करने जाएंगे तो आपको only 4000 में 4 या 5000 लगेगा थ्री टैंस आपको लिभारे जहां पर मिल जाते हैं ओके तो एंजल ब्रॉकिंग में बेलकुल फ्री एकाउंट ओपेनिंग चल रहा है तो विदाउट पेंग यानि अकाउंट ओपेनिंग फीज आप एकाउंट ओपेनिंग कर सकते हैं और इजी एकाउ पाइल एप्लिकेशन से वहां पे भी वहां पे भी अबेलेबल हो जाएगा कुछ दिन के अंदर आप देख सकते हैं तो सिंप्ल किसी भी स्क्रिप्ट पर पोजिशन बनाने के लिए उनकी मार्चिन रिकॉर्मेंट चेक कर सकते हैं पहले से ही इसलिए थैंक यू थैंक यू बाइल उब मैं